बेटियों में फ़र्क। नायरा जब पाँच साल की थी तो उसके माता पिता का दुर्घटना में एक्सीडेंट हो गया था। तब से नायरा अपने मामा नैतिक के साथ रहती थी। नायरा की चाची नायरा को पसंद नहीं करती थी, लेकिन नैतिक और अक्षरा की बेटी गायु नायरा की बहुत अच्छी दोस्त थी। नायरा की खूबसूरती से अक्षरा को बहुत गुस्सा आता था, क्योंकि गायु का रंग सांवले होने की वजह से नायरा को सब पसंद कर जाते थे, लेकिन गायु को कोई पसंद नहीं करता था। अक्षरा नैतिक से कहती है,
आप तो बस अपनी भतीजी के ही रिश्ते देखना, आप अपनी सगी बेटी का तो कोई होश ही नहीं है।
फिर नैतिक कहता है,
नायरा भी तो हमारी बड़ी बेटी है।
मेरी सिर्फ एक ही बेटी है, वो है गायु, उसके अलावा मेरी कोई बेटी नहीं है। अक्षरा की नफरत से नायरा को बहुत दुख पहुंचता था, लेकिन नायरा अपनी मामी की बातों का कभी बुरा नहीं मानती थी। नैतिक नायरा से कहता है,
बेटी तुम अपनी मामी की बातों का बुरा मत मानना।
नायरा कहती है,
नहीं मामा जी, आप ही मेरे माँ बाप हो और गायु मेरी छोटी बहन है, तो मैं भला क्यों बुरा मानूंगी।
नैतिक कहता है,
खुश रहो बेटी, तुम जैसी बेटी सबको दे।
एक दिन गायु के लिए रिश्ता आता है। जैसे ही गायु सामने आती है कि तभी अचानक से बड़ी माँ कहती है,
आप क्या हमारी बेइज्जती कराने के लिए लाई हो? इतने बड़े बिजनेसमैन की बहू एक, एक ऐसी लड़की बनेगी जिसकी कोई रंग ही नहीं है।
अब ये बात सुनकर गायु वहां से चली जाती है और बहुत रोती है। तभी नायरा बड़ी माँ से हाथ जोड़कर कहती है,
आंटी जी प्लीज़ आप ये रिश्ता तोड़ कर नहीं जाएं, मेरी बहन बहुत अच्छी है, वो आप सबका बहुत ध्यान रखेगी।
बड़ी माँ उससे पूछती है, तभी अचानक अक्षरा आती है और नायरा को बहुत चिल्लाती है और कहती है, तुम्हें किसने बुलाया यहाँ?
तुम कौन हो? तुम यहाँ क्यों आई?
तेरी वजह से ये सब हुआ है, तू यहाँ से जा, तू मनहूस है मेरे लिए। फिर बड़ी माँ कहती है,
ठहरो, मैं तुम्हारी बेटी गायु को अपनी बहू बनाऊंगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, नायरा को मेरे बड़े बेटे लड़के कार्तिक से शादी करनी होगी।
अक्षरा कहती है, लेकिन ऐसा क्यों?
बस मैंने कह दिया, अब तुम्हें अपनी लड़की की शादी करनी है या नहीं?
अक्षरा ये बात सुनकर राजी हो जाती है और नायरा और गायु की शादी कर देती है। नायरा जब अपने कमरे में होती है तभी अचानक से कार्तिक आता है और नायरा से बच्चों की तरह बातें करने लगता है। नायरा कहती कार्तिक कहता है,
आप कौन हो?
मैं तुम्हारा पति हूँ, तुम मेरी सेवा करो। मैं तुम्हारा पति हूँ, तुम मेरी सेवा करो।
ये सब देखकर नायरा बहुत हैरान हो जाती है कि तभी अचानक से बड़ी माँ आती है और कहती है,
मेरे बेटे का मानसिक संतुलन ठीक नहीं है, मैं चाहती हूँ इनके पास रहो और इसका ध्यान रखो।
ये बात सुनकर नायरा बहुत रोती है और कहती है,
हे कान्हा जी, ये मेरे साथ क्या हो गया?
अब धीरे धीरे कुछ दिन ऐसे ही बीत जाते हैं। नायरा कार्तिक का ध्यान रखती है और उसको टाइम पर दवा देती है और उसको ठीक कर देती है। धीरे धीरे कार्तिक ठीक हो जाता है और नायरा को भी पसंद करने लगा है और दोनों खुशी खुशी रहते हैं। तो आज का सवाल ये है, नायरा किस बात से हैरान हो जाती है? वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।